Hello my dear students, welcome back to your own YouTube channel Study with Naveen Anand. Today we are going to discuss about algebraic expression, multiplication and division. Students, जैसा कि आपने पिछली वीडियो में देखा कि हमने algebraic expressions के मल्टीप्लिकेशन से पहले का सारा कुछ आपको कवर किया है, जैसे एडिशन, सब्ट्रैक्शन, लाइक टर्म और अनलाइक टर्म्स के बारे में। आज हम मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन के बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं मल्टीप्लिकेशंस ऑफ algebraic expression. देखिए, मल्टीप्लिकेशन से पहले कुछ रूल के बारे में हम डिस्कस करेंगे। जैसे कि अगर आप इंटीजर के अगर आपने इंटीजर का वीडियो देखा होगा तो आपको कुछ ध्यान होगा कि जब भी अपोजिट साइन का मल्टीप्लिकेशन होता है तो हम साइन लगाते हैं नेगेटिव, और जब भी जब भी कभी सेम साइन का मल्टीप्लिकेशन होता है तो वहाँ पर आता है पॉजिटिव साइन, राइट। तो ये चीज़ यहाँ पर भी आपको यूज़ करनी होगी और इस पर आपको ध्यान देना होगा। ठीक है, अपोजिट साइन में अगर एडिशन मल्टीप्लिकेशन माइनस की होगी तो भी माइनस साइन रहेगा, मीन्स अपोजिट साइन रहेंगे तो माइनस साइन और सेम साइन रहेंगे तो प्लस साइन। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी होगी। ठीक है, चलिए आज हम आपसे डिस्कस करेंगे algebraic expression के मल्टीप्लिकेशन के बारे में। तो मैंने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था कि कुछ टर्म्स के बारे में कि टर्म्स क्या होती हैं। तो आपकी टर्म्स जो होती हैं वो होती हैं जैसे two x, three x, four y, three x square and so on, इस तरह से टर्म्स होती हैं। तो इन्हीं टर्म्स के आज मल्टीप्लिकेशन के बारे में बात करेंगे। तो एक रूल और आता है इनके बारे में कि अगर हम मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो क्या इनके वेरिएबल्स पे कोई इफेक्ट पड़ता है? यस। देखिए, एडिशन और सब्ट्रैक्शन में वेरिएबल पे, वेरिएबल्स पर कोई इफ़ेक्ट नहीं पड़ता। ठीक है, वेरिएबल्स पर कोई इफ़ेक्ट नहीं पड़ता। लेकिन मल्टीप्लिकेशन की बात करें तो मल्टीप्लिकेशन में में वेरिएबल्स जो होते हैं उनकी पावर में चेंजमेंट आती है। ठीक है, कैसे आती है देखिए, अगर आपके पास यहाँ पर x है, इसकी मल्टीप्लाई आप करते हैं x के साथ, तो यहाँ पर हो जाएगा, यहाँ पर कोई पावर नहीं दिखेगी आपकी, वन पावर होगी, यहाँ पर भी कोई पावर नहीं है, वन पावर होगी, तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, राइट। तो ये x की पावर टू बन जाएगा। यहाँ पर आपके पास x है, यहाँ पर आपके पास x की पावर टू है, इनकी मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आंसर आएगा x की पावर थ्री। देखिए, थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है, बहुत ही इजी है और आप बहुत आसानी से सीख सकते हैं इसको। देखिए, जब पावर आपको मिलती है एडिशन के अंदर तो उन पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, लेकिन अगर मल्टीप्लिकेशन में आपको पावर नज़र आती है तो पावर आपस में क्या हो जाएंगी, ऐड हो जाएंगी। और ये एक रूल होता है, आपने पढ़ा होगा पिछली क्लास में कि अगर बेस सेम हो, बेस सेम हो और उनकी पावर चाहे कुछ भी हो और वो मल्टीप्लाई होते हैं तो उनकी पावर्स क्या हो जाएंगी, ऐड हो जाएंगी और बेस एज it is रहेगा, ठीक है। ये रूल होता था, ठीक है, इसीलिए यहाँ पर ऐसा हुआ। और जनरल फॉर्म में अगर आप इसको लिखेंगे तो इस तरह से मिलेगा a raise to power m into a raise to power n which is equal to a m plus n, इस तरह से मिलेगा आपको, राइट। तो ये आपके पास फॉर्मूला होता है। अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं कुछ क्वेश्चंस के बारे में, ठीक है। तो चलिए कोई एग्जांपल ले लेते हैं, क्वेश्चन का एग्जांपल लेते हैं कि हमें मल्टीप्लिकेशन करना है। किसका मल्टीप्लिकेशन करना है, हम लेते हैं कि हमें मल्टीप्लिकेशन करना है x प्लस वाई का। किसके साथ करना है, x माइनस वाई के साथ मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। अभी इसके साथ मैं आपको फॉर्मूला भी बताऊंगा, यहाँ से हमारे कुछ बेसिक फॉर्मूलाज भी आएंगे जो आपको आगे की क्लासेस में भी काम आएंगे, ठीक है। चलिए x प्लस वाई और मल्टीप्लाई करेंगे x माइनस वाई के साथ। तो जैसे मैंने यहाँ पर डिस्कस किया कि अगर वेरिएबल सेम है तो उनकी पावर ऐड हो जाएंगे, अगर वेरिएबल सेम नहीं है तो वो एज it is लिखे जाएंगे। इसके लिए भी देख लीजिए, अगर हम x की मल्टीप्लाई y के साथ करते हैं तो क्या होगा, तो आपके पास एक्स वाई आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर कोई डिफरेंस नहीं होता है, कोई अलग चीज़ नहीं आती है, ठीक है। चलिए x की मल्टीप्लाई करेंगे हम किसके साथ, x के साथ, तो x इंटू एक्स हमारे पास क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर। X की मल्टीप्लाई अब किसके साथ करेंगे, y के साथ, x इंटू वाई क्या हो जाएगा, एक्स वाई, ठीक है। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं x और y, ठीक है, इस तरह से x इंटू वाई आप इसको लिखेंगे x इंटू वाई को एक्स वाई, ठीक है। चलिए आप फर्स्ट टर्म की फर्स्ट टर्म से की हमने मल्टीप्लाई, फर्स्ट टर्म की सेकंड टर्म से की, अब नेक्स्ट सेकंड टर्म की फर्स्ट टर्म से, इसकी सेकंड इस इसकी सेकंड टर्म की इस फर्स्ट टर्म से मल्टीप्लाई करेंगे। तो हम कर रहे हैं y मल्टीप्लाई x, क्या हो जाएगा यहाँ पर फिर से वाई एक्स लिखें या एक्स वाई, ठीक है। और अब मल्टीप्लाई करेंगे y की y से, तो y इंटू माइनस वाई। तो मैंने बताया था साइन के बारे में आपको ऊपर कि positive sign negative sign multiply होंगे तो नेगेटिव साइन आएगा और वाई स्क्वायर हो जाएगा। अब इनको सबको हम सीक्वेंस में लिखेंगे। सबसे पहली चीज़ ये है कि इनके साइन को ध्यान रखेंगे। यहाँ पर कोई साइन नहीं है, प्लस है, यहाँ पर कोई साइन नहीं है, प्लस है, यहाँ पर कोई साइन नहीं है, प्लस है, यहाँ पर माइनस है। तो जब सब इनको कंबाइन करके लिखेंगे तो इनका जो ओवरऑल रिजल्ट होगा वो क्या होगा, ये होगा हमारे पास एक्स स्क्वायर, ये होगा हमारे पास एक्स वाई, ये भी हमारे पास होगा एक्स वाई, ठीक है, क्या होगा एक्स वाई, और ये भी हमारे पास होगा माइनस वाई स्क्वायर, ठीक है। इस तरह से आपके पास सोल्यूशन आएगा इसका।
चलिए अब इसके बाद हम बात करते हैं किसकी, एक और एग्जांपल लेते हैं, बट इसमें कुछ और भी पेंडिंग है। देखिए आप देखेंगे कि हमने लिखा यहाँ पर x square plus x y plus x y और माइनस वाई स्क्वायर, तो ये दो वैल्यूज़ एक जैसी हैं, ये लाइक टर्म्स है, तो इनको हम ऐड कर देंगे x square plus two x y, ठीक है, माइनस वाई स्क्वायर, ये आपके पास फाइनल आंसर होगा। ठीक है, तो ये हमारा फर्स्ट एग्जाम्पल हमने लिया। इसी तरह से दो एग्जाम्पल और लेंगे, उसके बाद हम एक्सरसाइज के बारे में डिस्कस करेंगे। चलिए एग्जाम्पल नंबर टू लेते हैं, कोई एग्जाम्पल लेते हैं तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर लिख देते हैं एग्जाम्पल, एग्जाम्पल नंबर टू। ठीक है, एग्जाम्पल नंबर टू क्या होगा आपके पास, चलिए देखते हैं example number two. Example number two के लिए हम लेते हैं, लिया हमने a square plus b square, इसके साथ हम मल्टीप्लाई करना चाह रहे हैं ए प्लस बी को। ठीक है, चलिए तो फिर यहाँ पर भी पावर है और एक के साथ पावर नहीं है, तो फिर यहाँ पर भी हम ध्यान से करेंगे, इसकी मल्टीप्लाई फर्स्ट टर्म की फर्स्ट टर्म से करेंगे, ए स्क्वायर इंटू ए। ठीक है, अब हम पूरा एक सेंटेंस साथ साथ लिखेंगे। अब फर्स्ट टर्म की मल्टीप्लाई सेकंड के साथ करेंगे, प्लस दोनों जगह प्लस हैं तो प्लस रहेगा ए स्क्वायर इंटू बी। अब सेकंड टर्म की फर्स्ट के साथ करेंगे, प्लस दोनों जगह प्लस का साइन है, बी स्क्वायर इंटू ए, यहाँ पर भी प्लस है और यहाँ पर भी प्लस है, फिर से plus b square into b, b square into b. ठीक है, चलिए देखिए लाइक टर्म्स है, यहाँ पर पावर टू है, यहाँ पर पावर वन है, तो टू प्लस वन कितना होगा, थ्री, वैल्यू सेम रहेगी, बेस सेम है दोनों के। ठीक है, plus a into b, a b, यहाँ पर ए स्क्वायर है, plus b into a, b a, plus b square into b, मतलब पावर टू और वन फिर से ऐड हो जाएंगी तो पावर थ्री। ठीक है, इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर देते हैं, पावर के अकॉर्डिंग अरेंज कर देते हैं, a cube plus b cube plus a square b plus b square a, ये आपका होगा आंसर। ठीक है, इस तरह से आप एग्जांपल्स को कर सकते हैं। चलिए डिस्कस करते हैं हम इनके साथ ही कि मल्टीप्लिकेशन के अंदर एक्सरसाइज के जो क्वेश्चंस हैं उनके बारे में हम डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो मल्टीप्लिकेशन के लिए एक्सरसाइज के जो क्वेश्चंस हैं उन उनको करने से पहले हमारे पास एक पॉइंट और आता है कि हम आपको बताएं मोनोमियल, बाइनोमियल और ट्राइनोमियल क्या होते हैं। ठीक है, तो मोनोमियल क्या होते हैं, मोनोमियल मियल्स, Tri binomial, binomials, trinomials. तो मोनोमियल क्या होते हैं भाई? मोनोमियल वो होते हैं जिनके अंदर सिर्फ और सिर्फ एक ही टर्म होती है। कितनी टर्म होती है? एक सिंगल टर्म होती है, उनको हम बोलते हैं मोनोमियल। जिनके अंदर एक से ज़्यादा टर्म होती है उनको बोल एक दो टर्म होती है उनको बोलते हैं बाइनोमियल। जिनके अंदर दो से ज़्यादा होती हैं वो ट्राइनोमियल, और जिनके अंदर ट्राई तीन से भी ज़्यादा होती हैं वो हो जाती है हमारी पॉलिनोमियल। ठीक है, तो बात आती है मोनोमियल की। मोनोमियल के, के लिए एग्जाम्पल लिखेंगे। एग्जाम्पल्स हमारे पास है टू एक्स, या हम बोल सकते हैं थ्री एक्स, या हम बोल सकते हैं फाइव वाई, इस तरह से कोई हो सकता है। बाइनोमियल के लिए ले सकते हैं टू एक्स प्लस टू, ठीक है, या three x plus five y. Trinomial के लिए ले सकते हैं x plus y plus z, ये ट्राइनोमियल के लिए। ठीक है, तो इस तरह से हम एग्जाम्पल से लेंगे तो ये हमारे हो जाएंगे मोनोमियल, बाइनोमियल और ट्राइनोमियल। बात आती है पॉलिनोमियल की। किसकी? Polynomial, polynomials. Polynomials क्या होते हैं? Polynomials होते हैं जिनके अंदर टर्म्स एक तीन से ज़्यादा होती हैं। जैसे मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, जनरल फॉर्म लिखता हूँ, a x square plus b x plus c. ठीक है, ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। ठीक है, मतलब जिसकी पावर जितनी होती है उतनी ही उसके बोलेंगे क्वाड्रेटिक। अब बात आती है लीनियर, लीनियर, क्वाड्रेटिक, क्यूबिक और बाई क्वाड्रेटिक की। ठीक है, लीनियर क्या होती हैं? लीनियर होती है जिनकी पावर वन होती है। जैसा हमने यहाँ पर पढ़े हैं, इनकी पावर वन थी सबकी, तो ये लीनियर थे। ठीक है, क्वाड्रेटिक जैसे मैंने यहाँ पर एग्जांपल लिखा है, ये क्या था? A x square plus b x plus c, तो ये क्या हो गया है? ये आपका हो गया है क्वाड्रेटिक। अब बात करते हैं हम क्यूबिक की, तो क्यूबिक के लिए हो जाएगी ए एक्स के power three plus b x square plus c x plus d, ये हो गया आपका क्यूबिक। ऐसे ही बाई क्वाड्रेटिक के लिए ए एक्स की power four plus b x cube plus c x square plus d x plus e, ये आपका हो गया बाई क्वाड्रेटिक। इस तरह से आपके पास polynomials होते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको नेक्स्ट क्लासेस में भी काम आएंगी। थोड़ा थोड़ा अगर यहाँ पर आप सीख कर चलेंगे तो ये सारी आपकी काम की चीज़ें हैं। ठीक है, चलिए आज हम कुछ और एग्जांपल्स करते हैं मल्टीप्लिकेशन के, जिनमें और मल्टीप्लाई के क्वेश्चंस हम करेंगे। ठीक है, तो मल्टीप्लाई के क्वेश्चन करने के लिए हम कुछ ऐसे एग्जांपल लेते हैं जिनमें न्यूमेरिकल वैल्यूज़ भी आएँ और हमारे पास वेरिएबल्स भी आएँ। ठीक है, तो हम लेते हैं एक एग्जांपल लेते हैं, एग्जांपल टू, इसका मल्टीप्लाई करना है हमें x plus Y से। ठीक है, ये हमने सिंपल से एग्जांपल लिए। सेकेंड एग्जांपल लेते हैं हम, थ्री एक्स मल्टीप्लाई करेंगे हम इसकी three x square plus y से, राइट।
Third question, five x into four x plus two y, ठीक है, ऐसे कुछ एग्जाम्पल हमने लिए। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, टू को दोनों के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, अंदर जाएगा टू एक्स, भाई वेरिएबल और कांस्टेंट जब मल्टीप्लाई होते हैं तो एज इट इज़ लिखे जाते हैं, कोई चेंजमेंट नहीं होती है। टू इंटू वाई, दोनों साइन प्लस हैं तो प्लस टू वाई, यही आपका आंसर होगा, ठीक है। अब इसकी करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Three into three, numerical value numerical value से ही मल्टीप्लाई होती है, थ्री थ्री ज़ा नाइन, एक्स की मल्टीप्लाई जब एक्स के साथ करेंगे तो क्या होता है, पावर बढ़ जाती है, मतलब आपस में ऐड हो जाती है, एक्स की पावर थ्री हो जाएगी और एज इट इज़ लिखा जाएगा, ठीक है। अब मल्टीप्लाई करेंगे थ्री की वाई से, तो थ्री यहाँ पर न्यूमेरिकल वैल्यू थ्री है, यहाँ पर न्यूमेरिकल वैल्यू क्या है, जहाँ पर कुछ भी नहीं होता वहाँ पर न्यूमेरिकल वैल्यू होती है वन, तो थ्री वन जा थ्री, एक्स इंटू वाई क्या होता है, एक्स वाई, ये आपका आंसर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट लेते हैं, ये क्वेश्चन हमारे पास आता है थर्ड, थर्ड में लेते हैं फाइव फोर जा ट्वेंटी, एक्स की मल्टीप्लाई एक्स से करेंगे तो एक्स स्क्वायर, अब फाइव एक्स की मल्टीप्लाई टू वाई से करनी है, देखिए वेरिएबल अलग है, बाकी और कोई भी चीज़ अलग नहीं है, ठीक है, बहुत ईजी है, ऐसे ही करेंगे इसको भी। फाइव टू ज़ा टेन, साइन देखिए यहाँ पर प्लस यहाँ पर प्लस, तो क्या आएगा प्लस, फाइव टू ज़ा टेन हो गया, x into y x y, ये आपके पास आंसर होगा, ठीक है। तो इस तरह से मैंने आपको कुछ बेसिक एग्जांपल्स के साथ ये एक छोटा सा वीडियो बनाकर भेजा है, आप इसको अच्छे से देखें और प्रैक्टिस करें। जो भी क्वेश्चन आपसे नहीं हो रहे हैं तो प्लीज़ आप कमेंट में लिख कर भेजें एक्सरसाइज नंबर और क्वेश्चन, ठीक है। और अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और साथ ही शेयर भी करें, अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर करें ताकि वो भी अपनी पढ़ाई कर सकें। Thank you, have a nice day.